Hello guys, welcome back to a new video and आज इस वीडियो के अंदर लोग बात करने वाल है Castrol India के चार्ट के बारे में ये चार्ट multi-year breakout ले रहा है and आज की candle close के बाद हम लोग को काफी हथ तक ये assurance मिल चुका है कि इस चार्ट के अंदर हमको breakout मिल चुका है although अभी भी ये monthly time frame पर है चार्ट तो जब तक Friday की candle close नहीं हो जाती है तब तक हम लोग 100% sure नहीं हो सकते but as of now जितना भी हमको charts में नजर आ रहा है things are looking very bright for Castrol India अगर हम लोग बात करें trend line की तो जो trend line का breakout होना था है 170 के उपर होना था आज ही closing हमको 182 पे मिलिया मतलब जो trend line थी वहां से almost 6-7% का bounce already हम लोग को इस chart के अंदर मिल चुका है 8 year old downtrend था ये जिस downtrend को आज हम लोग ने break किया है and 12% की up move के साथ हम लोग आज बंद हुआ है मेरे हिसाब से जो potential upside है मैंने क्या किया है मैंने इस उपर वाले point को और इस नीचे वाले point को मैंने match किया है Fibonacci extension से जिस से हमारे जो targets आ रहे हो 61.8% का level आ रहे है 202 पे and 78.6 का level आ रहे हो 233 पे and these are my potential upside for the up move ठीक है तो 182 के उपर भी हमको breakout मिल चुका है downtrend भी हमारा break हो चुका है potential upside आपको बता दिये invalidation 160 के नीचे closing पर हमको मिलेगी जो कि हमारा 38.20 का again एक Fibonacci level है and काफी जादा crucial है तो आप लोग इस chart को track कर सकते हो obviously this is not a financial advice disclaimer आप लोग को नीचे मैंने डाल दिया है जो भी आप करते हैं सब कुछ आप अपनी responsibility पर ही करते है अगर आप लोग को यह पसंद है और आप लोग चाहते हैं कि मैं ऐसे और वीडियो बनाओ यह वीडियो में almost 2 minute तक का ही बनाता हो तो अगर आप लोग चाहते हैं मैं ऐसे और stocks को cover करो मेरे बहुत ईजी होता है में दिन में 2-3-4 stocks भी cover गवे वे और बहुत रखे से और बहुत दिन में से कि बख़व बेड़ा है